इस वीडियो में हम कार्बोक्सिलिक अम्ल की अम्लीय सामर्थ्य यानी कि Acidic Strength के बारे में बात करेंगे। बाकी अम्लों की तरह भी कार्बोक्सिलिक अम्ल अम्लीय गुणधर्म प्रदर्शित करते हैं, यानी कि एसिडिक प्रॉपर्टीज एग्जिबिट करते हैं। पर प्रश्न यह है कि कार्बोक्सिलिक अम्ल आखिर कितने प्रबल है, यानी कि कितने स्ट्रांग है। क्या हमारे दैनिक जीवन में पाए जाने वाले साधारण अम्ल या फिर प्रयोगशाला में उपयोग किए जाने वाले अम्ल जैसे कि HCl, H2SO4, क्या इनकी तुलना में कार्बोक्सिलिक अम्ल अधिक प्रबल है? इसका हम पता कैसे लगाएँ? इसका पता लगाने के लिए हम pKa का उपयोग करते हैं। शायद आप पहले से ही pKa से परिचित हैं। pKa मान सापेक्षिक अम्लीय सामर्थ्य को इंगित करते हैं, यानी कि रिलेटिव Acidic Strength को इंडिकेट करते हैं। अब pKa का मान हमें Ka के मान, जो कि अम्ल वियोजन स्थिरांक यानी कि एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट है, उसका ऋणात्मक लॉगरिथम लेकर मिलता है, यानी कि pKa Ka का माइनस लॉग है। तो कार्बोक्सिलिक अम्ल के pKa मान का पता लगाने के लिए हम जल में कार्बोक्सिलिक अम्ल के वियोजन यानी कि डिसोसिएशन को देखते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यह एक साम्यावस्था अभिक्रिया है, यानी कि इक्विलिब्रियम रिएक्शन है, और इस रिएक्शन का अम्ल वियोजन स्थिरांक यानी कि एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट है RCO माइनस की सांद्रता और RCO माइनस हमारा संयुग्मी क्षार यानी कि कॉन्जुगेट बेस है टाइम्स H3O प्लस की सांद्रता डिवाइडेड बाय हमारे अम्ल यानी कि RCOOH की सांद्रता। और जब इस मान को हम इस समीकरण यानी कि इस इक्वेशन में डालते हैं तो हमें pKa मान मिलता है। हमारा pKa मान जितना कम होगा उतना ही हमारा अम्ल प्रबल होगा, यानी कि उतना ही हमारा एसिड स्ट्रॉन्गर होगा। चलिए अब हमने जो पहले अम्लों की बात की थी जैसे HCl, H2SO4, उनके pKa मानों और कार्बोक्सिलिक अम्ल के pKa मान की तुलना करते हैं। यदि हम काफ़ी सारे अम्लों के pKa मानों को देखें, हम देखेंगे कि जो प्रबल अम्ल होते हैं यानी कि जो स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, सामान्यतः यानी कि जनरली उनका जो pKa मान होता है वह एक से कम होता है। उदाहरण के लिए हमारे पास यहाँ एक पैमाना है यानी कि एक स्केल है। ध्यान दीजिए ये केवल प्रतिनिधित्व के लिए है यानी कि केवल रिप्रेजेंटेशन पर्पसेस के लिए है, असल में ये पैमाने पर नहीं है यानी कि नॉट टू स्केल है। आप देख सकते हैं कि एक से कम जो जो भी pKa मान है वे सारे प्रबल अम्ल के हैं। तो HI जो है वह एक प्रबल अम्ल है और उसका pKa मान माइनस नाइन है, HCl का माइनस सेवन है और H2SO4 का माइनस थ्री है। यहाँ minus three H two S O four के पहले प्रोटॉन के वियोजन को संदर्भित करता है, यानी कि पहले प्रोटॉन के डिसोसिएशन को रिप्रेजेंट करता है। अब जो मध्यम प्रबल यानी कि मॉडरेटली स्ट्रॉन्ग अम्ल होते हैं उनके pKa मान एक से पाँच के बीच होते हैं, और जो दुर्बल अम्ल होते हैं यानी कि वीक एसिड होते हैं उनके pKa मान पाँच से पंद्रह के बीच होते हैं, और जो अत्यधिक दुर्बल यानी कि एक्सट्रीमली वीक एसिड होते हैं उनके pKa मान पंद्रह से अधिक होते हैं। अब जो हमारा कार्बोक्सिलिक अम्ल है यानी कार्बोक्सिलिक एसिड है उसका pKa मान लगभग पाँच के करीब होता है।
तो आप देख सकते हैं कि हमारे जो प्रबल अम्ल है यानी कि H I H C L H two S F four, उनकी तुलना में कार्बोक्सिलिक अम्ल सिर्फ केवल मध्यम प्रबल माना जा सकता है। पर भले ही कार्बोक्सिलिक एसिड मध्यम प्रबल क्यों ना हो, ये कार्बनिक यौगिकों यानी कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में से सबसे अधिक प्रबल अम्लों में से एक माने जा सकते हैं। यदि हम इनकी तुलना दूसरे कार्बनिक यौगिक से करें जो कि H plus ion दे सकते हैं, जैसे कि अल्कोहल और फिनॉल, हम देखते हैं कि फिनॉल का पीकेए मान लगभग 10 के बराबर होता है और अल्कोहल जो कि अत्यधिक दुर्बल होते हैं उनका पीकेए मान लगभग 16 से 18 के बीच होता है। अब यदि हम इन अल्कोहलों के पीकेए मानों की तुलना एसिटिक एसिड से करें जो कि एक कार्बोक्सिलिक एसिड है, हम देखते हैं कि उसका पीकेए मान लगभग 4.74 है। आप देख सकते हैं कि इसका पीकेए मान इनसे कई कई कम है, यानी कि इसकी अम्लता इनसे कई कई ज़्यादा है। तो इसलिए शायद हम अब देख सकते हैं कि कार्बोक्सिलिक एसिड की अम्लता बाकी कार्बनिक यौगिकों की तुलना में काफ़ी अधिक है। अब तीनों कार्बोक्सिलिक एसिड, फिनॉल और अल्कोहल की अम्लता उनके OH बॉन्ड के कारण होती है। जितनी आसानी से ये बॉन्ड टूटता है उतना ही प्रबल हमारा अम्ल होता है। पर अब प्रश्न बैठता है कि रिएक्शन आगे बढ़ती ही क्यों है? इस OH बॉन्ड को तोड़ने में इन यौगिकों का क्या फायदा है? एक महत्वपूर्ण कारक जिसके कारण हमारी रिएक्शन आगे बढ़ती है वो है हमारे संयुग्मी क्षार यानी कि कॉन्जुगेट बेस का स्थायित्व यानी कि स्टेबिलिटी। जितना ही स्थायी हमारा कॉन्जुगेट बेस होगा उतना ही हमारी रिएक्शन आगे बढ़ेगी और H three O plus ion यानी कि H plus ion और बनेंगे। और हम जानते हैं कि जितने ही ज़्यादा H plus ion निकलेंगे उतना ही ज़्यादा एसिडिक होगा हमारा यौगिक। तो अब अगली वीडियो में हम कार्बोक्सिलिक एसिड, फिनॉल और अल्कोहल के कॉन्जुगेट बेस की तुलना करेंगे और देखेंगे कि क्यों कार्बोक्सिलिक एसिड का संयुग्मी क्षार यानी कॉन्जुगेट बेस इतना स्थायी, स्थायी होता है इन दोनों की तुलना में और उसके कारण क्यों इसकी अम्लता बढ़ती है।